नमस्कार, मैं हूं धीरज और स्वागत करता हूं आपका स्टडी डॉट कॉम के इस ट्यूटोरियल में। आज हम लोग सारे के सारे टेंस का passive voice जानेंगे कि टेंसों का passive voice कैसे बनता है। और passive voice जो है ये ग्रामर का बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर है और जनरली इससे जो है कुछ एग्जाम्स में एक दो, एक या दो क्वेश्चन तो रहते ही रह-, रहते हैं। और जनरली कुछ कुछ एग्जाम्स में जो है बहुत सारे क्वेश्चन 25-25 क्वेश्चंस भी रहते हैं, जिसमें दो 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 सौ मार्क्स का इंग्लिश होता है, उसमें जनरली 25-25 क्वेश्चंस भी हो जाते हैं। तो आइए जानते हैं इस passive voice के बारे में। तो सबसे पहले हम जानेंगे passive voice of past indefinite tense. Past indefinite tense का passive voice क्या होता है। जनरली हम पास्ट इंडेफिनिट पहले इंडेफिनिट इंडेफिनिट कवर कर लेंगे, means past indefinite future indefinite पढ़ेंगे, फिर जो है प्रेजेंट कंटिन्यूअस कंटिन्यूअस वाला कवर करेंगे, फिर परफेक्ट वाला, ठीक है। और जो मैंने passive voice का बेसिक जो वीडियो मैंने अपलोड किया हुआ है उस वाले वीडियोज में आप प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का passive voice कैसे बनाया जाता है ये आप देख सकते हैं, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं passive voice of past indefinite tense. सबसे पहले जानते हैं कि पास्ट इंडेफिनिट टेंस का एक्टिव स्ट्रक्चर क्या होता है। एक्टिव स्ट्रक्चर का मतलब क्या, वही टेंस वाला स्ट्रक्चर। तो पास्ट इंडेफिनिट का जैसा कि स्ट्रक्चर हम लोग जानते हैं, subject plus V two plus object. Means अगर हमको कोई सेंटेंस मिलता है और अगर वो सेंटेंस इस वाले स्ट्रक्चर पे होगा तो फिर हम उसका passive voice कैसे बनाएंगे। तो आइए उसके लिए जानते हैं पैसिव स्ट्रक्चर। पैसिव स्ट्रक्चर होता है subject plus was were plus verb three plus by plus agent. Means अगर ये वाला स्ट्रक्चर हमको मिलता है subject V two plus object वाला, तो इस स्ट्रक्चर वाले सेंटेंस का हम passive voice इस स्ट्रक्चर वाले इस स्ट्रक्चर से बनाएंगे। ओके, आइए जैसे एग्जाम्पल देखते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है ही रोट अ लेटर। यहाँ पे एकदम ऊपर वाले स्ट्रक्चर के हिसाब से ये ही सब्जेक्ट हो गया, रोट we टू हो गया और अ लेटर ऑब्जेक्ट हो गया। तो इसका passive voice हम बनाएंगे इस वाले स्ट्रक्चर से। स्ट्रक्चर क्या है, सबसे पहले सब्जेक्ट, और passive voice में हमेशा याद रखिए कि जो ऑब्जेक्ट होता है वही सब्जेक्ट बनता है, ठीक है ना। और जो इधर सब्जेक्ट होता है वो जब ऑब्जेक्ट बनता है तो उसको कहते हैं एजेंट। क्लियर है? तो एजेंट में प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। तो आइए इसका बनाते हैं passive voice.
passive voice बन गया, ये ऑब्जेक्ट बन गया सब्जेक्ट, तो ए लेटर सब्जेक्ट हो गया, वाज वर्ब थ्री, रोट का जो वी वन है राइट और उसका वर्ब थ्री होता है written, write wrote written by he का चेंज ऑफ जो प्रोनाउन है वो हो गया हिम। ये चेंज ऑफ प्रोनाउन की चर्चा भी मैंने फर्स्ट वाले वीडियो में की हुई है। तो ही रोट अ लेटर क्या हो गया, a letter was written by him. Next example है our team won the match. General सा बात है, passive voice बनाने के लिए ये जो द मैच है ऑब्जेक्ट, इसको बना देंगे हम सब्जेक्ट, तो हो जाएगा द मैच, और द मैच के साथ क्या लगेगा, was, verb three, verb three है तो वोन, वोन तो खुद वर्ब थ्री है, won by our team. Next example है दिनकर रोट दिस पोएम। तो ये दिस पोएम और ऑब्जेक्ट है तो इसको सब्जेक्ट बना देते हैं। दिस पोएम वाज, रोट का वी थ्री, वी थ्री हो गया रिटेन बाई दिनकर। दिनकर एक कवि का नाम है, हिंदी के मशहूर कवि Ramdhari Singh Dinkar. Okay, next example है आई एट फोर मैंगोज। तो बनेगा फोर मैंगोज ऑब्जेक्ट है, इसको सब्जेक्ट बनाएंगे, हो जाएगा फोर मैंगोज वेयर, इसको वर पढ़ते हैं, four mangoes were eaten by me. Okay, तो ये हुआ आपका पास्ट इंडेफिनिट टेंस। आइए अगला टेंस देखते हैं, फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस का voice, passive voice कैसे बनाते हैं। ठीक है, सेम सबसे पहले जानते हैं एक्टिव स्ट्रक्चर। एक्टिव स्ट्रक्चर क्या होता है, subject, shall will, verb one और ऑब्जेक्ट। मींस अगर ये वाला स्ट्रक्चर पर क्या कोई सेंटेंस मिलता है तो उसका passive voice हम इस वाले स्ट्रक्चर से बनाएंगे। ठीक है ना, जैसे एक सेंटेंस देखते हैं, Ram will solve the problem. अब जनरली passive voice में जो ऑब्जेक्ट होता है उसको सब्जेक्ट बनाते हैं, तो द प्रॉब्लम बनेगा सब्जेक्ट। क्या हो जाएगा, द प्रॉब्लम, और उसके बाद क्या लगा देंगे, विल, क्योंकि सेल दो ही चीज के साथ लगता है ना, आई और वी के साथ। The problem will be solve का we three solved by agent जो होता है ना वो सब्जेक्ट जब ऑब्जेक्ट बनता है तो एजेंट कहते हैं, तो बाई राम, नाम जो है नाम ही रह जाता है, चेंज नहीं होता है।
नेक्स्ट एग्जाम्पल है she will love me. तो मी ऑब्जेक्ट है, इसका सब्जेक्ट बनेगा आई, आई के साथ हो गया सेल और हमने लगा दिया be, I shall be. Love का वी थ्री हो गया लव्ड बाई और सी का ऑब्जेक्टिव रूप हो जाएगा हर, तो हो गया I shall be loved by her. Next है Ali will type it. Type होता है ना, टाइप करना, तो ऑब्जेक्ट इट है, इट को सब्जेक्ट बना दीजिए, इट विल बी, टाइप का V three typed by Ali. Next example है पीपल विल फॉरगेट इट, तो इट यहाँ पे सब्जेक्ट बनेगा क्योंकि ये ऑब्जेक्ट है, तो हो जाएगा इट विल बी फॉरगॉट। ध्यान दीजिएगा कि पीपल जब सब्जेक्ट बनता है तो बाई एजेंट का प्रयोग नहीं किया जाता है, मीन्स क्या, बाई पीपल नहीं किया जाता है। आया समझ में? और ऐसे बहुत सारे जो है सब्जेक्ट्स हैं जिनके साथ बाई एजेंट का यूज नहीं होता है। आगे की वीडियो में हम जो है इसकी चर्चा करेंगे। ओके, और एक बात कि जो है फ्यूचर इंडेफिनिट हमने पढ़ लिया, नेक्स्ट प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का voice. ओके, जानते हैं एक्टिव स्ट्रक्चर। एक्टिव स्ट्रक्चर क्या होता है प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का? वही टेंस वाला structure, subject is are am verb four और ऑब्जेक्ट। अगर ये वाला स्ट्रक्चर मिलता है तो हम उसका passive voice कैसे बनाएंगे? तो इसका passive voice बनाने का तरीका है subject plus is are am being. ध्यान दीजिएगा जितने भी कंटिन्यूअस होंगे उन सब में एक ही वर्ड जुड़ जाता है, बस being. Being verb three by और एजेंट। तो आइए समझते हैं। They are helping me, me object है, सब्जेक्ट इसी को बनाना है तो आई, आई के साथ हो गया एम और कंटिन्यूअस टेंस है तो being, I am being, helping का verb three helped by them. Next है वी आर रीडिंग इंग्लिश, तो इंग्लिश ऑब्जेक्ट है, सब्जेक्ट बनाएंगे, हो जाएगा इंग्लिश इज, कंटिन्यूअस टेंस में क्या लगाना पड़ता है, being, English is being read by us. Next है Mohan is writing a letter, तो क्या हो जाएगा, a letter is, continuous tense के लिए बीइंग, राइट का verb three written by Mohan, subject इधर आके बन गया एजेंट बाय मोहन।
नेक्स्ट एग्जाम्पल है Sohan is plucking flowers. Flowers object है, सब्जेक्ट बनाएंगे तो हो जाएगा flowers are being plucked by Sohan. आइए अब जानते हैं पास्ट कंटिन्यूअस टेंस का passive voice कैसे बनता है। तो पास्ट कंटिन्यूअस टेंस का एक्टिव स्ट्रक्चर होता है subject plus was were plus verb four plus object, और इसका जो पैसिव स्ट्रक्चर होता है वो होता है subject plus was were, generally continuous है तो बीइंग लगा देंगे, plus verb four, no sorry verb three plus by plus agent. ठीक है, जैसे एक एग्जाम्पल देखते हैं, she was cleaning the house. The house object है तो इसको सब्जेक्ट बनाएंगे और आपका passive voice बनेगा the house was being cleaning का verb three cleaned by her. अगर वर्ब थ्री की प्रॉब्लम्स हो तो आप हमारा वर्ब थ्री पे बना हुआ वीडियो जो है देख सकते हैं, फॉर्म्स ऑफ वर्ब करके वीडियो है। ओके, नेक्स्ट जो हमारा एग्जाम्पल है वो है सोनी वाज कैप्टिवेटिंग मी। तो इसको बनाएंगे I was being captivated by Soni. Next है he was vexing me. Generally me को इधर लाएंगे और सब्जेक्ट बनाएंगे, हो जाएगा आई वाज बीइंग वेक्सिंग का वर्ब थ्री हो गया वेक्स्ड बाई ही का हो गया him. I was being vexed by him. Next example है शी वाज बाइंग वेजिटेबल्स, हो जाएगा vegetables were being bought, by का third form bought by her. एक बात और कि पास्ट कंटिन्यूअस टेंस का जो है voice अभी हम लोगों ने पढ़ा, लेकिन फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस का voice नहीं बनता है। ठीक है, जनरली वो यूज में नहीं होता है। तो आइए पढ़ते हैं प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का voice क्या होता है। एक्टिव स्ट्रक्चर होता है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का subject plus has have plus verb three plus object. अर्थात अगर ऐसा सेंटेंस आपको मिलता है तो इस स्ट्रक्चर वाले सेंटेंस का voice कैसे बनाएंगे। voice बनाने का तरीका है subject plus has have plus been plus verb three plus by plus agent. जैसे I have completed my work. ध्यान दीजिएगा कि जितने भी परफेक्ट टेंस हैं उन सब में एक नया वर्ड जुड़ता है, क्या? बिन। ओके, तो ऑब्जेक्ट क्या है? द वर्क। द वर्क जो है सब्जेक्ट बनेगा, हो जाएगा आपका passive voice, the work has been completed. एक फायदा होता है परफेक्ट टेंस का कि इसमें वी थ्री ही यूज होता है, तो बस वी थ्री कहीं खोजने की जरूरत नहीं होती। The work has been completed by I का हो गया आपका ऑब्जेक्टिव रूप मी। नेक्स्ट है he has sold his car. इसका passive voice बनाएंगे, हिज कार को सब्जेक्ट बना देंगे, his car has been sold by him. Next example है I have killed two birds. Two birds को सब्जेक्ट बना देंगे, two birds have been killed खुद भी थ्री ही है, बाई आई का हो गया मी। नेक्स्ट एग्जाम्पल है शी हैज हेल्प्ड मी, जिसका passive voice बनेगा I have been helped by her. आइए अगला टेंस देखते हैं, पास्ट परफेक्ट टेंस, और जानते हैं कि इसका passive voice कैसे बनता है। वही सबसे पहले एक्टिव स्ट्रक्चर देखेंगे जो कि होता है subject plus had V three plus object. और अगर इस स्ट्रक्चर वाले सेंटेंस को बनाना होगा हमें passive voice में, तो उसके लिए हम ये स्ट्रक्चर यूज करेंगे, subject plus had plus been plus verb three plus by plus agent. First example है somebody has stolen my pen. तो माई पेन को आप सब्जेक्ट तो बनाइएगा, लेकिन समबडी के साथ में बाई एजेंट का यूज नहीं होता है, ठीक है। जैसे कि इसके पहले एक एग्जाम्पल आया था पीपल वाला, पीपल के साथ में भी बाई एजेंट का यूज नहीं होता है। तो बनेगा my pen had been stolen, बस इतना ही बनेगा, बाई समबडी करने की जरूरत है ही नहीं। नेक्स्ट है I had informed the police. The police ये अगर सब्जेक्ट बनता है तो बाई एजेंट का यूज नहीं होगा, लेकिन ऑब्जेक्ट बना है तो सब्जेक्ट तो आएगा ही आएगा, तो हो जाएगा the police had been informed by me. Next है the robbers had been robbed him. एक बार फिर से ध्यान दीजिए कि रॉबर्स जो है, रॉबर्स भी अगर सब्जेक्ट बनता है तो इसका यूज बाई एजेंट में नहीं किया जाता है। क्यों नहीं किया जाता? ऐसे सेंटेंसेस का अर्थ नहीं मीन्स इनका जनरली अर्थ खुद ब खुद निकल जाता है या फिर निकलता ही नहीं है। जैसे the robbers had been robbed him, डाकुओं ने उसे लूट लिया। तो जनरल सा बात है कि वो लूटा गया, दूसरा कोई तो लूट ही नहीं सकता ना। उसी तरीके से जो फर्स्ट एग्जाम्पल है, somebody had stolen my pen, किसी ने मेरी कलम चुरा ली है, तो जाहिर सा बात है कि मेरी कलम किसी के द्वारा चुराई गई है। अब जनरली उसके बारे में पता नहीं है तो नहीं यूज ही नहीं करेंगे। तो उसी तरीके से ही हैड बीन रॉब्ड, बस इतना ही बनेगा, बाय द रॉबर्स करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है आई हैड वार्न्ड यू, मैंने तुम्हें धमकी दी थी। तो बस मैंने धमकी दी थी, धमकी देने का काम कोई और भी कर सकता है, तो यहाँ पे जरूरी है। तो यू को लाएंगे और बनाएंगे you had been warned by me, means तुम्हें मेरे द्वारा धमकी दी गई थी। passive voice में जो हिंदी होता है दोनों सेंटेंस का लगभग लगभग सेम ही होता है, ठीक है। नेक्स्ट पढ़ते हैं फ्यूचर परफेक्ट टेंस का passive voice. इसका एक्टिव स्ट्रक्चर होता है subject plus shall will plus have verb three plus object. Passive structure क्या होता है? वो होता है subject plus shall will have के बस बाद क्या जोड़ देते हैं, एक नया वर्ड है बिन। जितने भी परफेक्ट टेंस आए बिन जोड़ना होगा, और कंटिन्यूअस टेंस आए तो बिंग जोड़ना होगा, ध्यान रखिएगा। इनडेफिनिट में कुछ नहीं जोड़ते हैं, लेकिन फ्यूचर इंडेफिनिट में केवल एक वर्ड जुड़ता है बी। ओके, तो आइए एक एग्जांपल देखते हैं। I shall have written the book, यहां पे द बुक ऑब्जेक्ट है, इसको बनाएंगे सब्जेक्ट, तो बन जाएगा हमारा the book will have been written by me. Next है we shall have helped you, क्या बनेगा इसका, you will have been helped by us. Next है she will have loved me, बनेगा आई, आई के साथ क्या सेल यूज होता है, है ना, आई और वी के साथ सेल, तो I shall have been loved by she का क्या हो गया, हर। और नेक्स्ट जो एग्जाम्पल है हमारा I shall have taught you, you object है, बन जाएगा सब्जेक्ट, तो होगा यू, यू के साथ में क्या लगता है will, you will have, perfect tense है तो बिन टॉट बाय यू। एक और बात कि जितने भी परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस है, means present perfect continuous, past perfect continuous और फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस, इनका भी voice जनरली नहीं बनाया जाता है। ओके, इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।